नमस्कार दोस्तों, मैं सनी शर्मा फिर से हाजिर अपने चैनल SUNNY NATH पर स्वागत करता हूँ सभी अपने। आज मैं फिर से हाजिर हूँ एक नई जानकारी जानकारी के साथ कि मनचाही मनचाही उपलब्धियाँ देती हैं ये यक्षिणियाँ। बत्तीस अचूक मंत्र बताऊंगा, हर मन की इच्छा पूर्ण करती हैं। बत्तीस ही यक्षिणियाँ हैं जिनकी साधना आप कर सकते हो। इन साधना में आपको बता दूँ, ये वर देने के लिए अलग अलग मान्यता है। आपको बत्तीस मंत्रों की विशेष जानकारी दे रहा हूँ मैं, अन्यथा ये अत्यंत गोपनीय तथा मंत्र जो है यक्षिणियाँ रंग, रूप, प्रेम, सुख, ऐश्वर्य, सौभाग्य, सफलता, संपन्नता बोलते हैं, वैष्णव, प्रक्रम, रिद्धि, सिद्धि, धन, संतान, सुख और उसके अलावा कई प्रकार की आपको जो है पूर्ण रूप से जो है वो चीज़ें प्रदान करती है। भौतिक रूप हो सकता है या राजनीतिक हो, आपको बड़ी उपलब्धियां देती है। शत्रु से भय जो होता है उससे दूर रखती है, आत्मविश्वास सौंदर्य से भरपूर कर देती है। तो सर्वप्रथम का निवेदन रहता है चैनल पर फर्स्ट टाइम तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, बेल पर क्लिक करना। तीन और चैनल गुरु गोरखनाथ शिव गुरु क्षण से बाकी की डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन। इंटरनेट की दुनिया में को मेरा गुरु को चेला को गुरु नहीं है, किसी के झांसे मत फंसना। और यहाँ पे जितनी क्रिया बताता हूँ अपने ज्ञान के आधार पर बताता हूँ। सर्वप्रथम गुरु सहित में करना, गुरु आगे से करना, सभी धर्मों और सभी नियमों का आदर सत्कार मान करते हुए मेरा काम सिर्फ जानकारी देना। अगर आप लोग इन चीज़ों में विश्वास नहीं करते तो व्यर्थ है ये चीज़ें। अगर विश्वास करते हो और गुरु है तभी आपने चीज़ों को करना पूर्ण रूप से। मेरा काम सिर्फ जानकारी देना। ये मंत्र आप इनकी पूर्ण रूप से दीक्षा लेके करना, मेरा काम जानकारी देना। अगर आप ऐसे करते हो तो आप फंस जाओगे, ठीक है ना। गुग्गल आदि की धूप, लाल चंदन, जल तथा अथवारे तीन स्थान में अपने पूजा करनी संभाल जाते हैं। घर के एकांत में ही साधना करनी है। इनकी साधना विधि सबकी सेम रहेगी। तो पहला जो मंत्र है वो आपको तो सुरसुंदरी यक्षिणी है, जिसका ओम हरीम अगस्त सुंदरी स्वाहा, इतना सा मंत्र है। सभी मंत्रों का जो जप आपने करना होता है वो करना होता है साढ़े सत्ताईस हज़ार, इससे ज़्यादा जप नहीं करना। ये इतने में ही आपको सिद्ध, यानी कि ये आपको ग्यारह इक्कीस दिन में हो सकती हैं सिद्ध, लेकिन अगर आपके गुरु है तो। दूसरी मनोहरिणी यक्षी है, यक्षिणी है, ये होता है ओम हरीम अगस्त मनोहरी मनोहारी स्वाहा। तो मनोहरणी है या इसको मनोहारी भी बोलते हैं, तो दोनों नाम थे। ये नदी के पास और एकांत में होती है साधना। तीसरी जो यक्षिणी मैं आपको तो वो है कनकावती। ये यक्षिणी का मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये यक्षिणी पूर्ण रूप से जो आपको है, वैसे तो हम जो मेन लेते हैं यक्षिणियाँ वो आठ लेते हैं, लेकिन मनचाही उपलब्धियों के लिए और मनचाही इनकी व्याख्या करने के लिए इनकी साधना जो है, मैं आपको बताऊँ साधना आपने कैसे करनी है। मेन आठ यक्षिणियाँ हैं जिनकी सर्वप्रथम सबसे ज़्यादा मान्यता है, जो आपको वो बोलते हैं कि बड़े प्रकार की आपको उपलब्धियाँ देती हैं। तो तीसरी मैं बता रहा हूँ आपको, दूसरी मनोहरी है, तीसरी जो है वो कनकावती है। तो इसका ओम ह्रीम कनकावती मैथुन प्रिय अगच्छ अगच्छ स्वाहा, ये भी बट वृक्ष के नीचे होती है इसकी साधना। कामेश्वरी यक्षिणी ओम ह्रीम अगच्छ अगच्छ कामेश्वरी स्वाहा।
और उसके बाद रित्ति रति प्रिया है तो उसका भी ओम ह्रीम आगश आगच्छ रति प्रिय स्वाहा, ये एकांत कमरे में होनी है। उसके बाद पद्मिनी यक्षिणी है, उसका ओम ह्रीम आगश आगश पद्मिनी यक्षिणी स्वाहा। उसके बाद नट यक्षिणी, ओम ह्रीम अगश नटी यक्षिणी स्वाहा। अनुरागणी आती है फिर ओम ह्रीम अनुरागणी यक्ष अगश अगश्च स्वाहा। उसके बाद आती है विचित्रा यक्षिणी, इसका ओम ह्रीम विचित्रा है चित्र रूपिणी में सिद्धि कुरु कुरु स्वाहा, इतना सा मंत्र है। उसका विभीषणा यक्षिणी आती है, ओम ह्रीम विभीषणे विमाग्य रूपे विभीषण कुरु कुरु रही रही भगवती स्वाहा। हंस यक्षिणी आती है, ओम हंस हंसाय ह्रीम स्वाहा। भीमी यक्षिणी आती है, ओम ह्रीम मना महादन भीष्मणी स्वाहा। उसके बाद आती है जनरंजनी यक्षिणी आती है, ओम ह्रीम क्लीम जनरंजनी यक्षिणी स्वाहा। विशाल यक्षिणी आती है, विशाला यक्षिणी बोलते हैं इसको, ओम एम ह्रीम विशाल यक्षिणी स्वाहा। उसके बाद मदना यक्षिणी आती है, इसका ओम मदने मदने देवी माँ मलिंगाय संगे देही देही ह्रीम स्वाहा। उसके बाद घंटा करनी आती है, ओम एम पुरुषोभ्य भगवती गंभीर सरय क्लय स्वाहा। उसके बाद आती है कालकर्णी यक्षिणी, ओम हुम कालकर्णी ठम ठम स्वाहा। उसके बाद आती है महामाया यक्षिणी, ओम ह्रीं महामाया हुम फट स्वाहा। महेंद्री यक्षिणी, ओम ह्रीं कुलकुल हंस महेंद्रिनी यक्षिणी स्वाहा। उसके बाद शंख यक्षिणी, ओम शंख धारणे शंका भरने ह्रीं ह्रीं क्लीं क्लीं ह्रीं ह्रीं स्वाहा। उसके बाद शमशान शम बोलते ना शमशाना यक्षिणी आती है, वो आता है ओम द्राम द्रीम शमशाना वासनी स्वाहा। उसके बाद वट यक्षिणी, ओम ह्रीं द्रीम वट वासनी यक्ष कुल प्रस्तुते वट यक्षिणी यही यही स्वाहा। उसके बाद है मदन मेखला यक्षिणी, ओम क्रोम मदन मेखला नमः स्वाहा। चंद्र यक्षिणी, ओम ह्रीं चंद्र हंस स्वाहा। अभीष यक्षिणी प्रदान करती है या उसके बाद आपको विकाला यक्षिणी, ओम विकाले एम ह्रीम श्रीम क्लीम स्वाहा। उसके बाद लक्ष्मी यक्षिणी आती है जो आपको अपार धन देती है, ओम ह्रीम श्रीम क्लीम महालक्ष्मी नमः। उसके बाद आती है स्वर्ण रेखा यक्षिणी, ओम वर्क मुखले सुकर रिया स्वाहा। उसके बाद आती है प्रमोदा यक्षिणी, ओम ह्रीम प्रमोदाय यक्षिणी स्वाहा। उसके बाद आती है नक कोशिका यक्षिणी, ओम ह्रीम नक कोशिका स्वाहा। उसके बाद ब्राह्मणी यक्षिणी आती है, ओम ह्रीम ब्राह्मणी रतिप्रिय यक्षिणी स्वाहा। पद्मिनी यक्षिणी आती है, ओम ह्रीम अगस्त्य पद्मिनी यक्षिणी स्वाहा। उसके बाद स्वर्णवती यक्षिणी आती है, ओम ह्रीम अगस्त्य स्वर्णवर्षिणी मतलब स्वर्णवर्ती यक्षिणी स्वाहा। तो ये मंत्र जितने हैं हमारे को तो बत्तीस प्रकार की यक्षिणियाँ, बत्तीस प्रकार के मंत्र है। अब आती है इनकी साधना और इनकी दीक्षा। सर्वप्रथम ये यक्षिणियाँ सिद्ध कैसे करनी है आपने, मैं आपको बता दूँ, इनका एक नियम होता है। ये जितनी भी यक्षिणियाँ हैं इनका एक पूर्ण रूप से नियम होता है, उसी नियम के आधार पे आपने इन यक्षिणियों की साधना करनी होती है। ये मन चाहा आपको वो बोलते ना, जैसे कि ये आपको अपार धन देती है, चाहे आप आजमा के देख लेना। तंत्र में यक्षिणी, पिशाच, योगिनी अनेक दैविक सिद्धियों का जिक्र मिलता है, लेकिन साधना मार्ग में तो वाम एक वाम साधना मार्ग होता है, दूसरा होता है दक्षिणा। तो दोनों की तरह शक्ति होती है, एक देवी और दूसरी राक्षसी होती है। व्यक्ति को तय करना होता है कि उसने किसको चुनना है। हिंदू धर्म के अनुसार सात्विक साधना ही करनी चाहिए। नीचे साधना जो मैंने वो बोलते हैं ना कि जैसे साधना है, नीच जाति की साधना करते हो, साधना में जिस प्रकार का आप चीज़ करते हो उसी प्रकार से आपको।
यक्ष शब्द का अर्थ है जादू की शक्ति। आदिकाल में प्रमुख रूप से रहस्य थी, जैसे देव होते हैं, दैत्य होते हैं, दानव होते हैं, राक्षस होते हैं, यक्ष होते हैं, गंधर्व होते हैं, अप्सराएं होती हैं, पिशाच होते हैं, किन्नर होते हैं, वानर होते हैं, रीझ होती हैं, भल होते हैं, किरात होते हैं, नाग होते हैं। ये सभी मानव को कुछ अलग अलग प्रकार की चीज़ें जिसको जिनको बोलते हैं कि इनमें रहस्यमय शक्तियाँ हैं, किसी न किसी के रूप में मदद करती है। देवताओं के बाद दैविक शक्ति को मानने वाले यक्ष का ही नंबर आता है। ये उसके बाद देवताओं को ये सखियां हैं उनकी, यानी हाथ की सखियां हैं। ये सकारात्मक शक्ति और नकारात्मक दोनों के रूप में चलती हैं। पिशाचनियाँ नकारात्मक है, यक्षिणियाँ सकारात्मक शक्ति है। यक्षिणियाँ गलत नहीं करती हैं, लेकिन जो पिशाच करते हो, भूत करते हो, वो नेगेटिव चीज़ है, जबकि यक्षिणियाँ सकारात्मक ऊर्जा ही है, क्योंकि ये देवी की सखियाँ हैं, दुर्गा माता की। उसके बाद लोग यक्षिणी को किसी भूत प्रेतनी की तरह ही मानते हैं, लेकिन साधना सवेग में हम आपको बता तो उपयोग करना है तो यक्षिणी बहुत ही सौभाग्य और सुंदर रूप की स्त्री प्रस्तुत करते हैं। इसमें आठ मुख्य यक्षिणी है जो सबसे ज़्यादा पूजी जाती है। सुरसुंदरी है, मनोहरिणी है, कनकावती है, कामेश्वरी है, रतिप्रिया, पद्मिनी है, नटी है और अनुरागिणी है, जो आठ सबसे ज़्यादा पूजी जाती है इस जहान में। उसके अलावा बत्तीस प्रकार की हैं ये। ये साधना घर में नहीं करी जाती है, अकेले स्थान पर करी जाती है। आपको रात्रि में करनी होती है, चित्र भी रखना जरूरी है, अनुभूति किसी को बतानी, हवन और पूजा संबंध पर्याप्त भोजन पानी अन्य प्रकार और दैविक सारी चीज़ें आपको साथ में रखनी पड़ती है। स्वदेश।